साई की बात। बच्चे, तुम्हारा नया जन्म हुआ है मेरे बच्चे। पता है कौन सा जन्म? तुम्हारी ज़िंदगी की नई शुरुआत का जन्म मेरे बच्चे। तुम्हारी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत हुई है मेरे बच्चे। तुम्हें मैंने दोबारा से मौका दिया है ज़िंदगी जीने का मेरे बच्चे, दोबारा से, क्योंकि बहुत हो गया मेरे बच्चे। जो भी तुम्हारा अतीत था ना, उन सबको भूल कर अब तुम अपने जीवन में आगे बढ़ो। जो ये ज़िंदगी मैंने तुम्हें दी है ना, ये मैंने बहुत सोच समझ कर दी है मेरे बच्चे। जो हुआ सो हुआ मेरे बच्चे। अब अपने अतीत को भूल जाओ। जो गलतियाँ तुमसे हुई उन सब के लिए मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। लेकिन अब जो आने वाली ज़िंदगी है ना मेरे बच्चे, उस ज़िंदगी को बहुत अच्छे से जीना। बहुत सुख शांति मिलेगी तुम्हें, बहुत सुख समृद्धि मिलेगी, तरक्की मिलेगी और तुम बहुत बहुत आगे जाओगे मेरे बच्चे, बहुत आगे। और सुनो, तुम्हें धन लक्ष्मी की बहुत ज़रूरत है ना, पैसों की बहुत ज़रूरत है ना, तो वो पैसे तुम्हें मिल जाएँगे मेरे बच्चे। किसी के द्वारा तुम्हें मिलेंगे और वो ज़्यादा दूर का इंसान नहीं होगा, कोई तुम्हारा होगा जान पहचान वाला, कोई तुम्हारा रिश्तेदार, कोई तुम्हारा सगा संबंधी जो तुम्हारी मदद के लिए आगे आएगा मेरे बच्चे और तुम्हें वो पैसे देगा जिससे तुम्हें कभी उम्मीद नहीं थी। वो इंसान तुम्हारी मदद के लिए आगे आएगा मेरे बच्चे, वो इंसान तुम देखना। और ये सब कुछ साईं की लीला की वजह से होगा मेरे बच्चे। और सुनो मेरी बात को, तुम्हें अमरूद बहुत पसंद है ना मेरे बच्चे? ऐसे मुझे भी बहुत पसंद है, तो क्या अपने साईं को अमरूद नहीं खिलाओगे? आज मुझे अमरूद खाने हैं, मुझे आज तुम अमरूद खिलाना मेरे बच्चे, मेरे लिए अमरूद लेकर आना, मैं भी खाऊँगा और तुम भी खाना मेरे बच्चे, हम दोनों मिलकर अमरूद खाएँगे। और सुनो, तुम्हारे घर की एक ऐसी दीवार है मेरे बच्चे जिस पर तुम्हें मेरी छवि दिखाई देगी मेरे बच्चे, उस पर मैं हूँ और वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें दिखाई दूंगा, क्योंकि मैंने कहा है ना, जैसा भाव रहा जिस जन का वैसा रूप हुआ मेरे मन का। तो तुम जैसा मुझे देखना चाहोगे, जैसे तुम्हारी आंखें तुम्हारी नज़रें मुझे देखना चाहेंगी ना, मैं वैसा तुम्हें दिखाई दूंगा। लेकिन हर किसी को नहीं मेरे बच्चे, क्योंकि मेरा हर एक आशीर्वाद हर एक विशेष बच्चे के लिए होता है, सबके लिए नहीं होता मेरे बच्चे। तो तुम अगर किसी और को दिखाने की कोशिश करोगे, हो सकता है उसे मैं दिखाई भी दूं और हो सकता है ना भी दिखाई दूं, वो निर्भर करता है उसके भाव पर मेरे बच्चे। लेकिन उसके भाव को देखकर अपने अंदर निराशा पैदा मत करना कि अगर मैं उसे दिखाई नहीं दे रहा तो मैं नहीं हूँ, ऐसा कुछ नहीं मेरे बच्चे, मैं हूँ, मैं हूँ तुम्हारे पास, तुम्हारे घर पर, तुम्हारे घर पर विराजित हूँ मेरे बच्चे। और सुनो, मुझे तुम्हारे व्रत करने से कोई मेरे बच्चे कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कुछ नहीं मेरे बच्चे। सिर्फ मुझे ये परेशानी होती है कि जब तुम व्रत रखते हो ना तो व्रत रखो, मना नहीं है, किसी चीज़ की मना नहीं है, उपवास करो, मना नहीं करता, लेकिन जो तुम पूरा दिन निराहार रहते हो ना, कुछ खाना नहीं खाते, कुछ नहीं पीते, कुछ नहीं करते, ये चीज़ गलत है मेरे बच्चे। देखो, अपनी आत्मा को तड़पा कर अगर तुम मुझसे कोई इच्छा प्रकट कर रहे हो ना तो मैं कैसे दूं मेरे बच्चे, बताओ। अगर तुम्हारी अंदर से तुम्हारी आत्मा कलप रही है, तड़प रही है भूख की वजह से, तो मैं भी नहीं देख पाता ना, मुझे भी अच्छा नहीं लगता। देखो मेरी बात सुनो, व्रत रखो, लेकिन ऐसे रखो कि कुछ खाते पीते रहो, तुम्हारी आत्मा तृप्त रहे। मुझे एक बात बताओ कि अगर तुम भूखे रहोगे तो क्या तुम्हारा मन लगेगा मेरी पूजा पाठ में? मेरे पूजा पाठ करने का मतलब पता है क्या होता है? कि तुम्हारा और मेरा मिलन, तुम मुझसे जुड़ जाओ, मेरी भक्ति में लीन हो जाओ। अगर तुम्हारी आत्मा तड़पेगी तो तुम भक्ति में लीन कैसे हो पाओगे? बार बार तुम्हारा पेट भूख की तरफ दौड़ेगा, खाने को देखकर तुम्हारा मन विचलित होगा, तो क्या तुम ध्यान कर पाओगे मेरा? क्या मेरी पूजा पाठ कर पाओगे? जब तुम पूजा पाठ ही नहीं कर पाओगे तो तुम्हारी इच्छाओं को मैं पूरा कैसे करूँगा, बताओ। तो समझो इस बात को, ये दुनिया क्या कहती है, क्या नहीं कहती है, किस अंधविश्वास में, किस वहमों में तुम्हें डालना चाहती है ना, तो उन सब की बातों में मत जाया करो। जो मैं तुमसे कह रहा हूँ ना, उन बातों को समझो कि मैं तुमसे क्या कहना चाहता हूँ। और ये बात मैंने तुम्हें पहले भी कही है कि किसी और से मत पूछा करो, सीधा मेरे पास आया करो, मुझसे पूछा करो। समझ रहे हो ना मेरी बातों को? और सुनो, जहाँ पर तुम दिखा रहे हो ना मेरे बच्चे, जिस अस्पताल में तुम दिखा रहे हो ना, वो डॉक्टर तुमसे पैसा लूट रहे हैं मेरे बच्चे, वो सही नहीं है। अपने डॉक्टर को बदलो मेरे बच्चे, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ तुम्हें पकड़ कर रखा हुआ है। तुम्हारी कोई इतनी बड़ी बीमारी नहीं है मेरे बच्चे, कुछ नहीं है तुम्हें, कुछ भी नहीं है, बस तुम्हें डरा रहे हैं, डराकर तुमसे पैसे निकलवा रहे हैं मेरे बच्चे। वहाँ से हट जाओ, निकल जाओ मेरे बच्चे। मैं हूँ ना, मैं तुम्हें एक सही जगह लेकर जाऊँगा जहाँ तुम्हारे कम से कम पैसों में काम हो जाएगा और तुम्हें कोई बीमारी भी नहीं है मेरे बच्चे। मैं हूँ ना, मैं तुम्हारे सर पर हाथ रख रहा हूँ और मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, चलता हूँ ना। तुम हर वक्त जहाँ भी जाते हो मेरी उदी अपने साथ लेकर चलते हो ना, तो फिर मेरे बच्चे, हाँ। और सुनो, जहाँ तुम्हें लगे ना कि सामने वाला इंसान गलत है और अगर वो तुम्हारे परिवार को तुम पर कुछ गलत आरोप लगा रहा है, कुछ गलत बोल रहा है ना, तो उस वक्त तुम्हें बोलना चाहिए मेरे बच्चे। अगर वो तुमसे कुछ गलत कह रहा है, तुम्हारे परिवार से कुछ गलत कह रहा है ना, तो देखो शांत रहना बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब इल्ज़ाम आते हैं ना तो कोई भी इंसान शांत नहीं रह सकता मेरे बच्चे। मैं तुमसे खुद कहता हूँ कि गलत के लिए बोलो, अगर कोई तुम्हारे साथ गलत कर रहा है तो बोलो, सच के लिए खड़े हो जाओ मेरे बच्चे। क्योंकि अगर आज खड़े नहीं हुए ना, तो अगर तुम दो दिन बाद, चार दिन बाद, एक साल बाद, एक महीने बाद बोलोगे ना, तो उस बात की कोई कीमत नहीं होगी। जिस पल में जो बात है उस पल में ही उस बात को ख़त्म कर दो। समझ रहे हो ना मेरी बात को? और सुनो, किसी की तरफ इतना आकर्षण होना अच्छी बात नहीं मेरे बच्चे।
पहले उसे जान लो, समझ लो, क्योंकि वो इंसान ना मेरे बच्चे बहुत व्यवहारिक है मेरे बच्चे, मतलब ही नहीं कहूँगा, लेकिन वो इंसान व्यवहारिक है मेरे बच्चे और वो व्यवहार के हिसाब से काम करता है। वो इतनी बातों को अपने दिमाग में नहीं लेता, उसका जहाँ से जो काम निकलता है प्यार से वो निकलवा लेता है। उसे मतलब ही तो नहीं कहेंगे, क्योंकि वो मतलब पर हर किसी के काम भी आता है मेरे बच्चे। जब भी किसी को ज़रूरत होती है उसकी तो वो सबके काम पर आ जाता है, सबकी मदद भी करता है। वो ना मतलब ही है और ना अपने आप में रहने वाला है, बस वो व्यवहारिक है कि किसी की भी बात को, किसी की भी सोच को अपने ऊपर इतना हावी नहीं करता, किसी को भी इतनी गंभीरता से नहीं लेता मेरे बच्चे। वो जहाँ की बात को वहीं ख़त्म कर देता है, क्योंकि वो इंसान बहुत व्यस्त है और उसके साथ जो कुछ हुआ है ना मेरे बच्चे, उसके जीवन में उसका सब कुछ छिन गया, तो उसके आगे पीछे कोई नहीं। वो अपने जीवन में ऐसा हो चुका है कि उसे किसी के आने का, किसी के जाने का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और तुम भी अगर उसकी तरफ कदम बढ़ाओ ना तो सोच समझ कर बढ़ाना, सोच समझ कर आगे चलना मेरे बच्चे, क्योंकि सही नहीं है मेरे बच्चे, बिल्कुल भी नहीं है। तो आगे बढ़ने से पहले सोच लो, दस बार सोच लो, उसके बाद आगे बढ़ना। फिर मत कहना कि साईं आपने मुझे आगाह नहीं किया। मैं तुम्हें आगाह कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, समझा भी रहा हूँ, ठीक है। और सुनो, जब भी किसी बिजली के यंत्र से कोई काम करते हो ना तो नंगे पाँव मत किया करो और गीले में तो बिल्कुल मत किया करो मेरे बच्चे। तुम्हारी अक्सर आदत है, बिना चप्पल पहने तुम बिजली के कोई भी काम करने लगते हो, तुम्हें डर नहीं लगता मेरे बच्चे? हाँ, कितनी बार तुम्हें करंट लग चुका है, कितनी बार तुम अपने जान पर खेल चुके हो मेरे बच्चे। तो थोड़ा सावधान बरतो ना। तुम्हें दस बार कह दिया कि सावधानी बरता करो, तुम बिल्कुल सावधानी नहीं बरतते, ये बहुत बहुत गलत बात है मेरे बच्चे। और सुनो, मुझे पता है कि माँ का दिल बहुत बहुत पवित्र, उसके अंदर ममता बहुत है। मुझे पता है मेरे बच्चे कि तेरा बच्चा बहुत दूर है तुझसे, बहुत दूर। कोई है जो तुमसे तुम्हारे बच्चे को मिलने नहीं देता, जो तुमसे दूर करने की कोशिश करता है, लेकिन मुझे पता है मेरे बच्चे, तुम्हारा जो माँ का दिल है ना, वो अपने बच्चे से मिलने के लिए हमेशा उतावला रहता है, हमेशा भागता है उसकी तरफ, तुम्हारी ममता भागती है उसकी तरफ। और इसमें कुछ गलत नहीं मेरे बच्चे, मैंने माँ और बच्चे का रिश्ता बनाया ही ऐसा है मेरे बच्चे कि माँ अपने बच्चे के बिना कभी रह ही नहीं सकती। कोई दुनिया की ताकत, कोई दुनिया की दीवार अपने बच्चे को माँ से मिलने से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं। अगर तुम जाना चाहते हो, मिलना चाहते हो तो जाओ, अगर कोई कुछ कहता भी है ना तो कहने दो, तुम्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि तुम्हारा और तुम्हारे बच्चे का रिश्ता अलग है मेरे बच्चे। तुम्हारी ममता पहले है इस दुनिया में ना, सबसे बड़ी है ममता, इससे बड़ा कुछ नहीं। माँ सबसे बड़ी है, तो माँ को हर एक चीज़ करने की अनुमति है मेरे बच्चे। जाओ, बेखौफ होकर जाओ और अपने बच्चों से मिलो, उन्हें आशीर्वाद दो, खूब सारा आशीर्वाद दो मेरे बच्चे, और मेरी तरफ से भी देना। और सुनो, अपने बच्चे को ना मेरी एक छोटी सी तस्वीर देना या मेरी ओदी देना, मैं उसकी रक्षा करूँगा हर दम, क्योंकि हर पल तो तुम उसके साथ नहीं रह सकते ना तो मैं तुम्हारे बच्चों की रक्षा करूँगा उदी के रूप में। ठीक है मेरे बच्चे, खुश रहो। मेरा बहुत बहुत सारा प्यार, बहुत सारा प्यार। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।